अब देखिए यहाँ पर हमारे पास क्लास टेंथ के मैथ का जो चैप्टर है पाँचवा समांतर श्रेणी है, उसी का जो प्रश्नावली है 5.3, इसी को हम लोग इस वीडियो में हल करने वाले हैं, ठीक है। और ये वाला जो वीडियो है ये पार्ट थ्री है, जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर ग्यारह से हल करेंगे, ठीक है। इसका जो पार्ट वन है और पार्ट टू है इसको हमने ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। इससे पहले वाले सभी प्रश्न है उसमें, तो वो वाला पार्ट आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और जब वीडियो का एंड देखेंगे तो एंड में भी आपको पार्ट वन और पार्ट टू मिल जाएगा, ठीक है। तो बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर इलेवन से आगे हल करते हैं, ठीक है। तो देखिए कह रहा है यदि किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग ये इतना है, ठीक है। अब प्रथम एन पदों का योग, ठीक है, प्रथम एन पदों का योग, योग का मामला है ना, मतलब कि एस एन, ठीक है, एस एन बराबर में कितना दिया हुआ है, तो चार एन माइनस का एन स्क्वायर, ये इतना दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद से कहता है तो इसका प्रथम पद एस वन, ठीक है, इसका प्रथम पद एस वन हमें लेना है, ठीक है। एस वन क्या है, ठीक, एस वन हमें बताना है, ठीक है। उसके बाद से कहते हैं कि प्रथम दो पदों का योग क्या होगा, ठीक है, प्रथम दो पदों का योग। अब देखिए छोटा सा मैं आपको एक नियम बता दूँ, ठीक है, और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। ये मान लीजिए लिखा है दो चार छः आठ इस तरीके से, ठीक है। तो इन सभी के बीच का अंतर कितना है, दो दो का अंतर है, मतलब ये एक एपी है, ठीक। तो ये हमारा पहला पद होता है, ठीक है, ये हमारा दूसरा पद होता है, ये हमारा तीसरा पद होता है। और जब इसी का योग बताना होता है तो क्या करते हैं, सभी को जोड़ देते हैं, ठीक है। तो चार और दो छः, ठीक है, और छः और ये वाला छः बारह, ठीक है। तो इसका तीन पदों का योग कितना हो जाएगा, मतलब यस थ्री अगर बताना हो तो आप क्या कहेंगे, इन तीनों को जोड़ देंगे, ठीक है। तो छः दूना बारह, ये कहेंगे कि एस थ्री आपका बारह है, ठीक। तो जब योग कहता है तो योग का मतलब होता है सभी पदों को जोड़ करके बताया जाता है। और जब कहता है कि पद बताइए, मान लेते हैं जब कहेगा तीसरा पद बताइए, अब ए थ्री अगर आपको बताना होगा तो तीसरा नंबर पर क्या है, तो एक दो तीन ये वाला। जब तीसरा पद कहेगा तब आपको छः बताना होता है। और जब कहेगा कि तीन पदों का योग कितना होगा तो तीनों पद जोड़ करके ये बताया जाता है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा योग और पद में अंतर, ठीक है। अब इसके बाद देखिए कह रहे हैं कि प्रथम पद एस वन क्या है, ठीक है। अब इसका प्रथम पद आपको निकालना है, उसके बाद से कह रहे हैं प्रथम दो पदों का योग, ठीक है, प्रथम दो पदों का योग हमें बताना है, ठीक है। तो दो पदों का योग मतलब कि इन दोनों को सपोज करिए कि यही दोनों है, ठीक है। अब इन दोनों को जोड़ करके बता दीजिए, ठीक है, A one plus A two, तो ए वन के स्थान पर दो है प्लस में ए टू के स्थान पर चार है, तो आप कह देंगे कि छः है, ठीक है। अब इसी चीज़ को आप ऐसे ही बता सकते हैं कि डायरेक्ट एस टू निकाल लीजिए, ठीक है, मतलब कि इन दोनों पदों का योग एस टू कहेंगे, ठीक है। तो ये क्या लिखा है, ये लिखा है दो पदों का योग, डायरेक्ट यहाँ पर आंसर लिखा जाएगा छः, ठीक है। और ये वाला कहता है कि एकदम से अलग अलग करके दर्शा दिया जाता है कि ये पहला पद है, ये दूसरा पद है, जब मान रखेंगे तो इतना आएगा, उसके बाद जोड़ेंगे तो ये आपका आ जाएगा, ठीक है। और ये कहता है कि हम डायरेक्ट हम इसका मान बता देंगे कि छः है, ठीक है। अब ये आपको समझ में आएगा, देखिए कि प्रथम दो पदों का योग, तो जब दो पदों का योग ये आपका ए वन प्लस ए टू, ऐसे भी आप लिख सकते हैं बराबर में क्या होगा, ठीक है, या फिर आप एस टू ऐसे भी आप बता सकते हैं कि ये कितना होगा, ठीक है। तो ये वाला दोनों एक ही चीज़ है, बस इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला प्रथम दो पदों का योग क्या है, उसके बाद से दूसरा पद क्या है। अब यहाँ पर योग का मामला नहीं है, मतलब दूसरा पद ए टू क्या है ये चीज़ हमें बताना है। उसके बाद से इसी प्रकार से तीसरे और दसवें पद, ठीक है, तो तीसरे तो ए थ्री क्या है ये भी हमें बताना है, ठीक है, और ए दस तो ए दस क्या है ये भी हमें बताना है। उसके बाद से एनवें पद ज्ञात कीजिए, मतलब कि ए एन क्या है ये भी हमें बताना है। ये इतना सारा चीज़ बताना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले एस वन निकाल लेते हैं, ठीक है। इसमें एस वन भी कह रहा था, तो एस वन तो सिंपल है, वन कहाँ पर है, एन के स्थान पर, यहाँ पर एन, ठीक है। तो जहाँ जहाँ पर एन है वहाँ पर हम रख देंगे मान, तो एस वन बराबर हो जाएगा चार गुणे एक हो जाएगा माइनस में एक का स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना, चार माइनस का एक मतलब कि तीन, ये आ गया एस वन, ठीक है। एस टू भी निकाल लेते हैं, तो एस टू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहीं पर आपको टू है तो यहाँ पर और यहाँ पर टू रख देंगे, तो चार गुणे दो माइनस का दो का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आठ माइनस का चार बराबर में चार, ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से इसमें ए थ्री है, ठीक है। अब देखिए ए थ्री अगर आपको ज्ञात करना है तो इसका एक फॉर्मूला होता है, ए थ्री बराबर में फॉर्मूला होता है ए प्लस में टू डी। अब इसमें कहीं पर डी का मान नहीं पता है, फिर तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, ये वाला फॉर्मूला काम ही नहीं करेगा। तो इस कंडीशन में, इस सिचुएशन के लिए एक और फॉर्मूला बनाया गया है कि ये अगर आपको ए थ्री निकालना है तो सिंपल क्या करिए कि यस थ्री में से घटा दीजिए यस टू को, आपका ए थ्री निकल जाएगा, ठीक। तो बस, तो अब ए थ्री बताना है तो हमें यस थ्री चाहिए और यस टू चाहिए, तो यस टू तो है, यस थ्री हमें नहीं मालूम है, तो एस थ्री हम निकाल लेते हैं, तो रख देंगे यहाँ पर, ठीक है, तीन रख देंगे, तो चार गुणे तीन माइनस का तीन का स्क्वायर, तो चार तीन बारह माइनस का नौ, नौ तीन बारह, यहाँ पर आ जाएगा तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। तो ठीक है, हाँ ठीक है, कोई बात नहीं है। अब इसके बाद से इसी तरीके से हमें ए टेन भी निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो ए टेन का फॉर्मूला कितना हो जाएगा, ए टेन अगर आपको ज्ञात करना है तो एस टेन में से घटा देंगे एस नाइन को, मतलब कि एस टेन भी ज़रूरत है और एस नाइन भी चाहिए, ठीक है। तो एस टेन भी निकाल लेते हैं, तो एस टेन बराबर में कितना हो जाएगा, यहीं पर मान रखना है, ठीक है, ये वाला दिए दिया है तो, तो चार गुणे दस माइनस में दस का स्क्वायर, तो हो जाएगा ये चालीस माइनस का सौ, तो ये हो जाएगा माइनस का साठ।
ये आपका हो जाएगा, ठीक। उसके बाद से एस नाइन भी तो चाहिए, तो एस नाइन बराबर हो जाएगा चार गुणे, अब यहाँ पर ठीक है दिखाई दे रहा है, हाँ ठीक है, तो नौ माइनस में नौ का स्क्वायर, तो चार नौ ये हो जाएगा छत्तीस माइनस का इक्यासी, अब घटा देंगे, ठीक है, तो ग्यारह में से छः जाएगा, पाँच बच जाएगा, फिर सात में से तीन जाएगा, चार बच जाएगा, और ये वाला बड़ा है तो माइनस लग जाएगा, ये आपका एस नाइन निकल गया, ठीक है। अब ए एन भी बताना है, तो ए एन के लिए भी यही वाला फॉर्मूला रहेगा, ठीक है। इसमें क्या है कि एस टेन जितना बताना होता है, ठीक है, उसी में से एक कम कर दिया जाता है, ठीक है। तो फॉर्मूला भी इसका यही है, ए एन का फॉर्मूला कितना हो जाएगा, तो ए एन बराबर हो जाएगा एस एन और एक कम कर दीजिए, ठीक है, एन में से यहाँ पर एन की जगह दस लिखा है, अब इसी में से एक कम हुआ है ना, तो यहाँ पर नौ हो गया, तो वही काम यहाँ पर एस और एन माइनस का एक, ये फॉर्मूला हो जाएगा ए एन के लिए, बस और कुछ नहीं है, ठीक है। अब आइए इसको हल कर लेते हैं, थोड़ा थोड़ा पहले निकाल लेते हैं मान। एस टू का मान बताना है, ठीक है, एस टू का मान तो यहाँ पर निकल चुका है, यहाँ पर एस टू का मान निकल चुका है। ए टू हमें बताना है, ठीक है, ए टू बताते हैं, ए टू बराबर में हो जाएगा, कहीं निकला तो नहीं, नहीं निकला है, तो हो जाएगा एस टू माइनस का एस वन, ठीक है। तो एस टू कितना है, तो यहाँ पर चार है, एस वन कितना है तो तीन है, घटा देंगे तो एक बच जाएगा, ये आपका निकल गया ए टू, ठीक। ए थ्री निकाल लेते हैं, ए थ्री कहीं निकला तो नहीं है, नहीं निकला है। ए थ्री बराबर में एस थ्री माइनस का एस टू, अब एस थ्री कहाँ पर है तो तीन है, एस टू कहाँ पर है तो चार है, ये वाला बड़ा है तो माइनस का एक बच जाएगा, ठीक, क्लियर हो रहा है। अब इसके बाद से क्या बताना, एस टेन बताना है, ए टेन, ए टेन बताना है, तो ये हो जाएगा S nine sorry S ten और माइनस का एस नाइन, ठीक है। तो एस टेन कितना है, माइनस का साठ है, और एस नाइन कितना है, माइनस का पैंतालीस, तो ये भी माइनस में है और यहाँ भी माइनस हो जाएगा प्लस में पैंतालीस, तो घटा देंगे तो माइनस का ये पंद्रह आ जाएगा। निकाल लो एकदम से आसानी से। अब उसके बाद से मामला रह जा रहा है ए एन वाला, ठीक है, ए एन वाला भी करते हैं, तो ए एन बराबर कितना है, तो यहाँ से करते हैं, ठीक है, तो ए एन बराबर में हो जाएगा एस एन माइनस का एस एन माइनस का एक, यही तो होगा ना। अब एस एन का फॉर्मूला, एस एन का मान यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पर देखिए एस एन बराबर में ये इतना, ठीक है, दिया हुआ है, तो लिख देंगे चार एन माइनस का एन स्क्वायर, एस एन के स्थान पर रख देंगे चार एन माइनस में एन स्क्वायर, ठीक, माइनस लगा देंगे और ब्रैकेट में, फिर एस एन का मान कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए एन के स्थान पर अब हमें क्या रखना है, एन माइनस का वन रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर जहाँ जहाँ पर एन है वहाँ वहाँ पर हम एन माइनस का वन पुट कर देंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर कर देते हैं, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार एन, ठीक है, एस एन, थोड़ा सा यहाँ पर करके दिखा दें ताकि आपको थोड़ा भी कन्फ्यूजन ना रहे, ठीक है। तो क्या दिया हुआ है कि एस एन बराबर में चार एन माइनस का एन स्क्वायर, ये इतना दिया हुआ है ना, तो हमें क्या करना है, माइनस का वन निकालना है, ठीक है, एन माइनस वन निकालना है। तो एस एन माइनस का वन, फिर चार गुणे एन माइनस का एक, फिर उसके बाद से माइनस में यहाँ पर एन माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो जहाँ पर ये चीज़ है वहाँ पर हम ये इतना चीज़ पुट कर देंगे, ठीक है। तो चलिए पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा चार, बड़ा ब्रैकेट कर लेते हैं, ठीक है, चार, फिर एन माइनस का वन माइनस में फिर एन माइनस वन का होल स्क्वायर, ये चीज़ है, ठीक। सबका मान निकल गया, बस लास्ट यही बचा है। तो यहाँ पर हो जाएगा चार एन का स्क्वायर माइनस में एन स्क्वायर, फिर माइनस लगा देंगे, अंदर वाला पहले हल कर लेते हैं इसका गुण इसमें, तो चार एन माइनस में चार, उसके बाद से फिर अब यहाँ पर माइनस लगा देंगे, इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ लेते हैं, ठीक है, माइनस है तो माइनस वाले पे, एन स्क्वायर प्लस में ए का स्क्वायर माइनस में टू ए बी, तो दो एन हो जाएगा और ये बंद है, ठीक है। अब यहाँ पर हो जाएगा आपको कितना, तो देखिए अब इसको हल कर लेते हैं फटाफट, तो चार एन का स्क्वायर माइनस में एन स्क्वायर और उसके बाद से माइनस लगा करके और अंदर वाला पहले हल कर लेते हैं, उसके बाद से ब्रैकेट हटाएंगे, ठीक है। चार एन माइनस का चार और माइनस में एन स्क्वायर माइनस में ए का स्क्वायर एक ही रहेगा, फिर ये वाला हो जाएगा प्लस में दो एन, ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से चार एन का स्क्वायर माइनस में, सबसे पहले तो इसमें एन था ना, स्क्वायर हम कहाँ लगा रहे हैं अब ये, ठीक है, फिर एन स्क्वायर माइनस में, अब ब्रैकेट्स पहले माइनस है तो इसलिए सबका चिन्ह बदल जाएगा, तो ये हो जाएगा चार एन, फिर ये वाला आपका हो जाएगा प्लस में चार, फिर ये वाला प्लस में एन स्क्वायर हो जाएगा, उसके बाद से फिर ये प्लस में एक हो जाएगा, फिर ये माइनस में दो एन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इससे ये ख़त्म हो जाएगा और स्क्वायर वाला ये है ना, इससे आपका ये ख़त्म हो जाएगा और ये और ये बचा है तो ये जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ए एन बराबर में चार एक पाँच और माइनस का दो एन, बस सिंपल यही आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इतना ही आपको अब देखिए question number बारह, ठीक है, ये वाला प्रश्न बहुत आसान है।
करना है।
इसमें कहता है कि ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छः से विभाज्य है, ठीक है। ऐसा संख्या लेना है, ठीक है, चालीस, ठीक है, चालीस ऐसे संख्या लेना है जो कि छः से पूरा पूरा कट जाए, ठीक। तो देखिए पहला तो छः, छः को अगर हम छः से ऐसे काटेंगे तो एक बार में कट जाएगा, मतलब पहला छः हो जाएगा हल। तो पहला आपका हो जाएगा एपी बना लेते हैं, ठीक है, एपी, तो पहला तो आपका छः हो जाएगा, ठीक। दूसरा कितना हो जाएगा, तो इसी छः में छः जो और जोड़ दीजिए बारह, ठीक है। अब देखिए बारह से पहले ऐसा कोनो संख्या नहीं है जो आपका छः से कट सके। सात काटेंगे नहीं कटेगा, दशमलव में आएगा, आठ भी नहीं कटेगा, नौ भी नहीं कटेगा, दस भी नहीं कटेगा, ग्यारह भी नहीं कटेगा, बारह कट जाएगा, ठीक है। अब बारह मिल गया, उसके बाद से बारह में छः फिर जोड़ लेते हैं तो हो जाएगा अट्ठारह। इस तरीके से तीन आपको लिख लेना है, बस बहुत है। अब इसमें क्या कर देंगे, तो पहला पद ये है तो ए बराबर में आपका छः है। अब इन दोनों घटाएंगे तो बचेगा अब छः, मतलब कि डी बराबर में आपका छः ही है। टोटल कितने हमें पूर्णांक लेना है, ठीक है, तो चालीस, मतलब कि तो ये संख्याओं का पदों की कुल संख्या चालीस हमें लेना है, ठीक है, तो इसलिए ये आपका एन बराबर में चालीस हो जाएगा। हमें बताना है योग, ठीक है, तो फॉर्मूला लगा देंगे योग वाला, एस एन बराबर में एन बाई टू और टू ए प्लस में एन माइनस का वन और डी, ये हो जाएगा, ठीक है। तो हमें एन का मान चालीस है तो यहाँ पर हम रख देंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा चालीस बराबर में चालीस बट्टे में दो, फिर दो गुणे ए का मान है छः प्लस में यहाँ पर भी हो जाएगा चालीस माइनस का एक और डी का मान है छः, और उसके बाद से इसको काट देंगे तो हो जाएगा बीस, ठीक है, और ये आपका हो जाएगा बारह, फिर इसको घटा देंगे तो हो जाएगा उनतालीस गुणे में छः, अब ये हो जाएगा बीस, फिर बारह और प्लस में छः नौ चौवन का हो जाएगा चार, छः अठारह पाँच तेईस, ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से बीस, ठीक है, और इसको हम जोड़ देंगे, ठीक है, तो चौंतीस चार दो छः हो जाएगा, और उसके बाद से ये वाला आपका तीन के साथ जुड़ जाएगा चार हो जाएगा, फिर दो और गुणे ये वाला बीस, तो गुणा कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, दो छः बारह का दो, दो चौका आठ एक नौ, फिर दो दूना चार हो जाएगा और लास्ट में जीरो है, तो यही आपका आंसर आ जाएगा। अब देखिए अगला में क्वेश्चन नंबर इलेवन में इसमें कहता है कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब गुणजों का मतलब क्या होता है कि ऐसा कोई संख्या जिसमें आठ आना चाहिए, ठीक है। तो देखिए आठ गुणे एक, ये भी तो एक गुणज है, इसमें आठ आ रहा है, ठीक है। तो सोलह में, उसके बाद से अगर आप सोलह को तोड़ेंगे तो आठ गुणे दो, सोलह में भी आ रहा है, ठीक है। उसके बाद से आ, इसमें और आठ जोड़ेंगे, आठ तरीके चौबीस, चौबीस में भी आपका आठ आ जाएगा, ठीक है। तो ये आठ गुणे तीन, ठीक है, सब में आठ आ रहा है ना, तो यही सब इसका गुणज है। तो इसको ऐसे लिखेंगे, सिंपल आपको लिखना है हल, और लिख देना है क्या, पहला तो आपका ए पी बना लेना है, पहला तो आपका आठ है, दूसरा आपका सोलह है, फिर इसी में आठ जोड़ देंगे चौबीस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से फिर जोड़ देंगे बत्तीस हो जाएगा, ठीक। अब इतना तीन चार लिख लीजिए, बहुत है। हमें टोटल कितने पद लेने हैं, तो पंद्रह पद, ठीक है। तो पंद्रह ऐसे लिखेंगे और सबको जोड़ेंगे, बहुत समय लगेगा, तो यही तरीका है। पहला पद है आठ, ए बराबर में आठ लिख लीजिए। अब इन दोनों घटाएंगे तो आ जाएगा कितना, दूसरे में से पहला को घटाया जाता है तो डी बराबर में आठ ही आ जाएगा। टोटल कितना हमें पद लेना है तो पंद्रह, तो एन बराबर में आपका पंद्रह आ जाएगा। हमें बताना है योग, तो फॉर्मूला लगा लेते हैं, एस एन बराबर में एन बाई टू टू ए प्लस में एन माइनस का वन और डी, ठीक है। तो एस एन के स्थान पर पंद्रह, तो ये हो जाएगा पंद्रह बराबर में पंद्रह बट्टे में दो और दो गुणे ए का मान है आठ प्लस में एन के जगह पे पंद्रह माइनस का एक और डी के स्थान पर आठ रख दिया। अब यहाँ पर पंद्रह बट्टे में दो हो जाएगा, फिर ये आठ दूना सोलह हो जाएगा, फिर प्लस में घटा देंगे तो चौदह गुणे में आठ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से ये हो जाएगा पंद्रह बट्टे में दो, ठीक, फिर ये आपका हो जाएगा सोलह प्लस में चौदह बटे एक सौ बारह, ठीक। अब इसको हम जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह बट्टे में दो और गुणे में ये हो जाएगा कितना, तो छः दो आठ हो जाएगा, दो हो जाएगा, फिर एक, इससे आपका ये कट जाएगा, ठीक है। तो पंद्रह और गुणे में कितना हो जाएगा, तो दो छः के बारह, दो चौका आठ, ठीक है। अब इसको हम गुणा कर देते हैं तो पंद्रह चौका साठ का जीरो, ठीक है, पंद्रह छः का नब्बे, छः छियानवे, यही आपका आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, ठीक है, चौदह नंबर है। कह रहा है कि जीरो और पचास के बीच की विषम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना है, हल हमें क्या बताना है कि जीरो से पचास के बीच में टोटल जो विषम संख्या है उनको अगर जोड़ दिया जाए तो उसका मान कितना होगा, ये चीज़ हमें बताना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला विषम संख्या कौन कौन हो सकता है। विषम संख्या का मतलब होता है कि वह संख्या जो दो से ना कटे, ठीक है, जो दो को दो से अगर कट जाता है वो आपका सम संख्या होता है, जो नहीं कटेगा वो आपका विषम होता है, ठीक है। तो जीरो में दो से भाग करेंगे आपका जीरो आ जाएगा, मतलब कट जाएगा, जीरो नहीं होगा, ठीक है। एक हो जाएगा, ए पी बनाते हैं, एक हो जाएगा, ठीक है। दो को दो से आराम से काट सकते हैं। उसके बाद से तीन, तीन नहीं कटेगा, कटेगा तो आपका दशमलव में आएगा, चार कट जाएगा, पाँच नहीं कटेगा, कटेगा तो दशमलव में आएगा, तीन हो गया, ठीक है। उसके बाद से लास्ट में हमें क्या, जीरो और पचास के बीच में ही बताना है, ठीक है। तो पचास भी हमें लेना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि टोटल पदों की संख्या पचास नहीं दिया हुआ है, इसमें कह रहा है कि जीरो से पचास, ठीक है। तो पचास भी कट जाएगा पच्चीस से, ठीक है, पच्चीस दूना पचास, तो पचास नहीं होगा, उनचास, उनचास को अगर काटेंगे तो दशमलव में आएगा, ये इस तरीके से, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये चीज़ चेक करते हैं कि जीरो और पचास के बीच में टोटल कितने विषम संख्या है, ठीक है। उसके बाद से जब पता चलेगा कि जीरो और पचास के बीच में कितने विषम संख्या है तब ना जोड़ पाएंगे। तो सबसे पहले निकालते हैं कि कितना है संख्या, ठीक है। तो उसके लिए हमें ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ए एन बराबर में ए प्लस में एन माइनस का वन और डी, ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो देखिए लास्ट वाले को हम ए एन से दर्शा देते हैं, ए एन बराबर में उनचास, ठीक है। पहला वाले को हम ए से दर्शाते हैं जिसको हम एक लिख देंगे। अब इन दोनों के बीच का अंतर, तो दूसरे में से पहले को घटाया जाता है, ठीक है, तो तीन में से एक घटेगा तो डी का मान आ जाएगा दो। तो चलिए ए एन बराबर में ए प्लस में एन माइनस का वन और डी, ए एन का मान उनचास है, ए का मान कितना एक है, एन का मान हमें बताना ही है, डी का मान दो है, इसको इसमें से घटा देंगे तो अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है, बराबर में एन माइनस का वन गुणे में ये दो है, ये इधर आएगा तो भाग करने लगेगा, तो अड़तालीस बट्टे में दो हो जाएगा बराबर में एन माइनस का वन, ठीक है। तो चौबीस दोनों अड़तालीस हो जाएगा, चौबीस ये वाला इधर कर देंगे तो जुड़ जाएगा इसके साथ, प्लस में एक बराबर में एन, तो ये हो जाएगा पच्चीस बराबर में एन। ये चीज़ क्लियर हुआ, मतलब कि जीरो से और पचास के बीच में टोटल पच्चीस ऐसे पद हैं जो विषम है, ठीक है। अब पच्चीसों को अगर जोड़ दिया जाए पच्चीसों पदों को तो कितना होगा, तो देखिए एन का मान पच्चीस निकल गया। अब हमें योग बताना है, तो एस पच्चीस का योग बताना है, तो यहाँ पर भी फॉर्मूला हमारा ये होता है ना, यहाँ फॉर्मूला लिख देते हैं, तो यहाँ लिख देते हैं, काम हो जाएगा। एस एन बराबर में N by two, two A plus में एन माइनस का वन और डी, ये होता है फॉर्मूला, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पर पच्चीस रख देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा पच्चीस बटे में दो, फिर टू ए दो गुणे में एक और प्लस में यहाँ पर रखेंगे पच्चीस तो पच्चीस माइनस का एक हो जाएगा, फिर ये डी है तो डी का मान है दो तो यहाँ हो जाएगा दो, ठीक है। पच्चीस को अब इसको काटेंगे दशमलव में आएगा तो अभी इसको छोड़ देते हैं, ठीक है, अभी रखे रहिए, दशमलव तक क्या फ़ायदा ले जाने का, ये वाला अंदर वाला पहले हल करते हैं, दो गुणे एक दो ये रह जाएगा, फिर पच्चीस माइनस एक चौबीस, ठीक है, चौबीस गुणे दो अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा पच्चीस बट्टे में दो, ये दोनों जुड़ जाएगा तो हो जाएगा पचास, ठीक है। अब इससे आप ये काट सकते हैं पच्चीस बार में, तो ये पच्चीस गुणे पच्चीस हो जाएगा, ठीक है, पच्चीस गुणे पच्चीस आपका छः सौ पच्चीस है, तो बिल्कुल आसान हो गया, बस यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, ठीक है। अब इसमें देखिए इतना बड़ा कहानी हमने आपके बुक में भी दिया था और हमने भी छाप दिया है यहाँ पर, ठीक है। अब बस एक कहानी है, ठीक, इस क्वेश्चन में बिल्कुल भी दम नहीं है। देखिए इसमें क्या कहता है कि किसी निर्माण कार्य से संबंधित किसी ठेके में, ठीक है, एक निश्चित तिथि के बाद कार्य को विलंब से पूरा करने के लिए जुर्माना लगाने का प्रावधान इस प्रकार है, ठीक है। तो इतना ये कहानी खत्म।
मतलब कि कोई काम है, ठीक है, जो कि ठेका पर हो रहा है। अब इसमें कहता है कि जो जितना देरी होगा, ठीक है, उतना ही आपको उस पर कुछ टैक्स लगाया जाएगा, ठीक है, विलंब शुल्क लगाया जाएगा। तो किस तरीके से लगाया जाता है, इसमें कहता है कि पहले दिन के लिए 200, दूसरे दिन के लिए 250, तीसरे दिन के लिए 300, ठीक है, इसी तरीके से ये बढ़ता जाएगा, ठीक। तो इसमें कहता है कि अगर आप एक दिन जब आप गैप करते हैं, ठीक है, छुट्टी करते हैं, तो दो सौ रुपये देना पड़ेगा। और जब आप दो दिन करेंगे तो दूसरा दिन के लिए दो सौ पचास रुपया, तीन दिन करेंगे तो आपको तीसरा दिन आपको तीन सौ रुपये देना पड़ेगा। इसी तरीके से जितना देर करेंगे आपका टाइम बढ़ता जाएगा, ठीक है, पैसा बढ़ता जाएगा। तो इसमें कह रहे हैं कि अर्थात उत्तरोत्तर दिन का जुर्माना अपने से ठीक पहले से पचास रुपये अधिक है, ठीक है, मतलब कि जितना दिन आपको गैप करेंगे उतना दिन आपको क्या करना, पचास पचास रुपये बढ़ा बढ़ा करके देना पड़ेगा। कह रहा है कि एक ठेकेदार को जुर्माने के रूप में कितनी राशि अदा करना पड़ेगी अगर वह तीस दिन विलंब करता है, ठीक है। कोई ठेकेदार है जो आपका तीस दिन तक उसने छुट्टी मारा है और एक दिन का अगर उसको दो सौ रुपया देना होता है, ठीक है, और जितना दिन विलंब करेगा पचास पचास रुपया बढ़ा बढ़ा करके ही देना पड़ता है, तो टोटल उसको कितना हज़ार देना पड़ेगा तीस दिन के लिए, ये चीज़ हमें बताना है। तो देखिए सिंपल है, बिल्कुल आसान तरीके से। तो टोटल हमें बताना है, हमें योग बताना है ना कि तीस दिन, तीस दिन में उसको कितना रुपया देना पड़ेगा। तो देखिए जब एक दिन छुट्टी मारेगा तो उसको दो सौ रुपया देना पड़ेगा, एपी बना लेते हैं, ठीक है। दूसरा हवा दिन अगर छुट्टी मारेगा तो उसको ढाई सौ रुपया देना पड़ेगा, ठीक। तीसरा हवा दिन के लिए उसको तीन सौ रुपया देना पड़ेगा, ठीक है। अब ये सभी के सभी जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से तीस बार लिखेंगे पचास पचास रुपया बढ़ा करके और फिर जाके आपका आंसर आएगा, ठीक है। तो तीस बार ना लिख करके डायरेक्ट हम इसको फॉर्मूला से हल कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए पहला पद आपका दो सौ, ए बराबर में आपका दो सौ है। अब इन दोनों को जब घटाएंगे तो कितना बचेगा, पचास बचेगा। उसके बाद से टोटल कितना दिन तक, तीस दिन तक छुट्टी मारा है, तो एन बराबर में आपका तीस, ठीक है। अब देखिए एस एन बराबर में N by two, two A plus में एन माइनस का वन और डी, यही फॉर्मूला है ना तीस दिन के लिए। तो एस तीस बराबर में तीस बट्टे में दो, दो गुणे दो सौ प्लस यहाँ पर आपका एन के जगह पे कितना हो जाएगा तीस माइनस का एक और डी का मान कितना है पचास, ये चीज़ है, ठीक है। अब इसको हम काट सकते हैं पंद्रह बार में, तो ये आपका पंद्रह हो जाएगा, दो सौ दूना चार सौ, चार सौ हो जाएगा, उनतीस हो जाएगा गुणे पाँच जीरो, ठीक। अब यहाँ पर आपको देखिए पंद्रह चार सौ, इसका गुणा इसमें कर देंगे, ठीक है, तो पाँच नौ पैंतालीस का पाँच, ठीक है, पाँच दूना दस, चार चौदह, ये पीछे वाला जीरो वाला आके यहाँ बैठा दीजिए, ठीक है। अब ये हो जाएगा पंद्रह और चौदह सौ, साढ़े चौदह सौ में चार सौ जोड़ देंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा अठारह सौ, साढ़े अठारह सौ, ठीक है, अठारह सौ पचास, पंद्रह सौ गुणा कर दीजिए, ठीक है, तो पंद्रह पचे पचहत्तर का यहाँ हो जाएगा पाँच, ठीक है, बचा कितना सात, तो पंद्रह आठ एक सौ बीस, एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस का सात, ठीक है, एक सौ सत्ताईस इस तरीके से लिखते हैं तो सात हमने लिखा है, मतलब बारह बचा हुआ है, पंद्रह का नाम पंद्रह, ठीक है, पंद्रह और बारह कितना हो जाएगा आपका, तो सत्ताईस हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा सत्ताईस, ठीक है, जीरो है तो जीरो बैठा देंगे और यही है इतना रुपया देना पड़ेगा, ठीक है। तो तीस दिन जब वो छुट्टी मारेगा तो उसको सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास रुपया देना पड़ेगा, ठीक। अगला देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर है सोलह, ठीक है, ये भी बहुत आसान है। इसमें कह रहा है किसी स्कूल के विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षिक प्रदर्शन के लिए सात नगद पुरस्कार देने के लिए सात सौ की राशि रखी गई, ठीक है। यदि प्रत्येक पुरस्कार अपने से पहले पुरस्कार से बीस रुपया कम है तो प्रत्येक पुरस्कार का मान कितना होगा, ठीक है। अभी देखिए क्वेश्चन को समझिए, इसमें कह रहा है कि स्कूल में कोई प्रोग्राम हुआ, ठीक है, उसमें टोटल सात लड़कों को चुना गया, ठीक है, first second third fourth fifth, ठीक है, तो इस तरीके से सात लड़कों को चुना गया और सातों को पुरस्कार देना है, ठीक है, और टोटल रुपया है सात सौ, ठीक है। अब इसमें कहता है कि सात सौ रुपये को कुछ ऐसा सातों लड़कों में बांटा गया कि जैसे कि पहले को जितना भी मिला पैसा, ठीक है, उससे बीस रुपया कम दूसरे को मिला, अब दूसरे से बीस रुपया कम तीसरे को मिला, तीसरे से बीस रुपया कम चौथे को मिला, ठीक है। तो हमें बताना है कि सात सौ में से पहले को कितना मिला, दूसरे को कितना मिला, तीसरे को कितना मिला, मतलब कि सातों को कितना कितना रुपया मिला, ये चीज़ें हमें बताना है, ठीक है। तो देखिए, तो टोटल लड़कों की संख्या कितना है, तो सात, मतलब कि एन बराबर में सात, ठीक। और पैसों का, ठीक है, जो पैसा है, पैसों का कुल योग कितना है, तो सात सौ, तो योग मतलब कि एस एन बराबर में सात सौ, ठीक। उसके बाद से सबके पैसे का अंतर कितने का है, ठीक है, मतलब फर्स्ट वाले सेकंड वाले से कितना कम है, तो बीस बीस का अंतर सबका है, ठीक है। तो अंतर मतलब कि डी, तो डी बराबर में आपका बीस का है, ठीक है। अब एस एन है तो एस एन का फॉर्मूला यूज कर देंगे, तो एस एन बराबर में N by two, two A plus में एन माइनस का वन और डी, ठीक है। एस एन का मान दिया हुआ है सात सौ, तो यहाँ पर हम लिख देंगे सात सौ, एन का मान है सात, तो यहाँ रख देंगे सात बटे में दो। फिर यहाँ पर टू ए, ठीक है, तो ए का मान तो पता ही नहीं है, तो दो ए ये रहेगा। उसके बाद से यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा, तो सात माइनस का एक, ठीक है, एन का मान सात है तो, और डी का मान बीस, तो यहाँ पर हो जाएगा बीस, सिंपल हो गया, ठीक है। तो अब इसको हम इधर बुला लेते हैं तो ये हो जाएगा सात सौ, और इसको जब इधर बुलाएंगे तो ये भाग करने लगेगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। और उसके बाद से ये आपका दो ए प्लस में ये वाला आपका कितना हो जाएगा छः दोनों बारह, बारह एक सौ बीस, ठीक। अब क्या करेंगे कि इसको हम पलट देंगे ऐसे सात, ठीक है, सात, सात सौ है। अब ये दोनों एक साथ है, ठीक है, तो जब ये ऐसा कंडीशन आ जाए तो इसको इस तरीके से लिखते हैं, दो को ऊपर कर देते हैं, सात को नीचे कर देते हैं, और इधर आपका दो ए प्लस में एक सौ बीस ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है, ताकि इधर का काट लें थोड़ा, तो इसको हम एक बार में काट सकते हैं, ठीक है। तो सौ बचा, सौ दूना दो सौ, दो सौ इसको हम इधर बुला लेते हैं तो माइनस का एक सौ बीस बराबर में दो ए, ठीक है। तो दो सौ में से एक सौ बीस घटा देंगे तो हो जाएगा अस्सी, और दो इधर है, इधर आएगा तो भाग करने लगेगा बराबर में ए, तो इसको हम भाग कर देंगे तो हो जाएगा चालीस बराबर में ए, ये आपका हो जाएगा, ठीक है। तो पहला लड़का, ठीक है, पहला लड़का आपका कितना इसको मिला है, तो ये आपका चालीस रुपया मिला है, ठीक है। अब देखिए ये पहला नहीं, ये लास्ट वाला है, कैसे देखिए, क्योंकि जो फर्स्ट आया है उसको अधिक मिलेगा ना, तो इसमें आपका ए बराबर चालीस निकल गया, ठीक है। तो ए बराबर में इसको पहले को यहाँ पर चालीस, अब दूसरे को ए टू, तो ए टू बराबर फॉर्मूला कितना होता है, तो ए प्लस में दो है, तो इसमें से एक कम करके डी के साथ गुणा कर देते हैं, तो ये गुणे में अब एक का इसका कोई मतलब नहीं है, तो ए का मान है चालीस, डी का मान है बीस, तो ये आपका हो जाएगा कितना साठ। ए थ्री का, तो ए थ्री का कितना हो जाएगा, ए प्लस में कम, एक कम करके दो डी हो जाएगा। ए का मान कितना है, तो ये आपका चालीस है, दो गुणे डी का मान ये वाला बीस, तो ये कितना हो जाएगा चालीस, चालीस अस्सी, अस्सी, ठीक है। ए फोर, ए प्लस में थ्री डी, ठीक है, तो ये हो जाएगा चालीस प्लस में तीन गुणे बीस, तो बीस तीन साठ, चालीस सौ, ये हो जाएगा, ठीक है। ए फाइव बराबर में ए प्लस में फोर डी, तो ए का मान चालीस प्लस में चार गुणे बीस, ठीक है, चार दूना आठ, एक सौ बीस, ठीक है। अब इसी तरीके से यहाँ कर लेते हैं।
ए फाइव हो गया, ए सिक्स, ए प्लस में फाइव डी, ए का मान है चालीस प्लस में पाँच गुणे बीस, तो बीस पच्चीस सौ, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस। ए सेवन का मान ए प्लस में सिक्स डी, ए का मान है चालीस प्लस में छः गुणे बीस, छः दूना बारह, एक सौ साठ, ठीक है। तो सबसे अधिक जो प्राइस है वो कितना है, एक सौ साठ रुपये, मतलब कि फर्स्ट नंबर वाले को जो पहला नंबर पे आया है, ठीक है, उसको एक सौ साठ रुपया दिया गया है, दूसरे नंबर वाले को एक सौ चालीस, तीसरे नंबर वाले को एक सौ बीस, चौथे नंबर वाले को एक सौ, एक सौ ही केवल, ठीक है। इसी तरीके से ये वाला पूरा दिया गया है, बस यही आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया। फिर से एक कहानी मिल गया, ठीक है। तो ये कहानी में बिल्कुल दम नहीं है, ठीक, बस देखने में ही बड़ा है क्वेश्चन, ठीक है। देखिए इजीली कैसे कर सकते हैं। कह रहा है एक स्कूल के विद्यार्थियों ने वायु प्रदूषण कम करने के लिए स्कूल के अंदर और बाहर पेड़ लगाने के लिए निर्णय लिया गया, ठीक है, कि प्रत्येक कक्षा के प्रत्येक अनुभाग, ठीक है, अनुभाग का मतलब जैसे होता है ना कि जब क्लास में स्टूडेंट अधिक हो जाते हैं तो ग्रुप ए ग्रुप बी इस तरीके से बांट दिया जाता है, तो वही अनुभाग हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। तो प्रत्येक अनुभाग अपनी कक्षा की संख्या के बराबर पेड़ लगाएगा, ठीक है। उदाहरण के लिए जैसे कि कक्षा एक वाले, एक वाले का एक अनुभाग एक पेड़ लगाएगा, ठीक है, कक्षा दो वाले दो पेड़ लगाएगा, ठीक है, कक्षा तीन वाले तीन पेड़ लगाएगा। इसी तरीके से बारह कक्षा है, ठीक है, तो बारह कक्षा तक चलता रहेगा। तो प्रत्येक कक्षा के तीन अनुभाग हैं, तो इस प्रकार विद्यार्थियों द्वारा लगाए गए कुल पेड़ों की संख्या। अब देखिए इस पर मत जाइए, मैं आपको इसी चीज़ को एकदम आसान भाषा में समझाता हूँ। इसमें कहता है कि जितने भी क्लास हैं, ठीक है, तीनों जैसे कक्षा एक वाले हैं तो उसको तीन भाग में बांटा गया है, ठीक है, एक ए बी सी, ठीक है। जैसे कक्षा एक वाले हैं इनको तीन भागों में बांटा गया है कि ए कक्षा एक ए और कक्षा एक बी और कक्षा एक सी, ठीक है, इस तरीके से बांट दिया गया है। उसी तरीके से कक्षा दो वालों को भी तीन भागों में बांटा गया, कक्षा दो ए, कक्षा दो बी, कक्षा दो सी, ठीक है। इस तरीके से जब स्टूडेंट अधिक हो जाते हैं तो बांट दिया जाता है ना इस तरीके से। तो इसी तरीके से तीन तीन भागों में सभी को बांटा गया है, ठीक। तो इसमें कहता है कि कक्षा एक वाले का प्रत्येक जो सेक्शन है, ठीक है, ये एक एक पेड़ लगाएगा, ठीक है। तो कक्षा एक वाले में तो जो अनुभाग एक है इसने एक पेड़ लगा दिया, ठीक है। फिर इसने कक्षा एक का बी ने एक पेड़ लगा दिया, फिर कक्षा एक के सी ने एक पेड़ लगा दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हमें कितना मिल गया, कक्षा एक वाले से हमें तीन पेड़ मिल गए, ठीक है। तो अब इस तरीके से हल करेंगे। देखिए अब एपी कैसे बनेगा, एपी, तो कक्षा एक वाले ने तीन पेड़ लगा दिया, ठीक। उसके बाद से कक्षा दो वाले, तो अब दो वाले हैं ना, तो दो दो पेड़ लगाएंगे, तो सेक्शन ए वाले ने दो पेड़ लगा दिया, सेक्शन बी वाले ने इसने भी दो पेड़ लगा दिया, सेक्शन सी वाले ने इसने भी दो पेड़ लगा दिया, तो टोटल कितना, तो दो दो चार दो छः, छः पेड़ मिल गए, ठीक है। अब इस तरीके से कक्षा तीन वाले भी यही काम करेंगे, ठीक है। अब ये हम आपको बता रहे हैं, केवल समझाने के लिए बता रहे हैं, ठीक है। ऐसा आपको आपके जो एग्जाम में लिखेंगे तो उसमें आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ये वाला चीज़ रफ कार्य है। अब कक्षा तीन वाले में सेक्शन ए में अब ये लोग कितना लगाएंगे, ये तीन पेड़ लगाएंगे। फिर सेक्शन बी वाले ये भी तीन पेड़ लगाएंगे, सेक्शन सी वाले ये भी तीन पेड़ लगाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से कितना मिल गया, तो तीन तीन छः तीन नौ, नौ पेड़ मिल गया, ठीक। अब इसमें हम देख रहे हैं इसमें कि इसमें पहले वाला छः, ठीक है, पहले वाला तीन, तीन में कितना जोड़ा जाएगा तो छः हो जाएगा, तो तीन, ठीक है। फिर छः में कितना जोड़ा जाएगा तो तीन, तो ये नौ हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि सभी के बीच में तीन तीन का ही अंतर है, ठीक है। तो नौ तीन ये हो जाएगा बारह, बारह तीन पंद्रह, इस तरीके से टोटल बारह है, ठीक है, बारह क्लास है। तो बारह लिखने की कोनो जरूरत नहीं है, ठीक है, बस यही दो तीन लिख दीजिए, बहुत है। तो ए का मान यहाँ से निकल जाएगा आपका, ए बराबर में आपका तीन निकल जाएगा, ठीक है। इन दोनों घटाएंगे, दूसरे में से पहले घटाएंगे तो डी का मान निकल जाएगा तीन, ठीक है। टोटल कितना क्लास है, तो बारह क्लास है, ठीक है। तो क्लासों की कुल संख्या बारह है, तो एन बराबर ये बारह रख देंगे। अब हमें योग बताना है, ठीक है, कुल पेड़ों की संख्या बताना है ना, यहाँ पर देख सकते हैं। तो देखिए एस एन बराबर में N by two, two A plus में एन माइनस का वन और डी, तो एन का मान बारह है, तो ये हो जाएगा बारह बराबर में बारह बटे में दो, दो गुणे ए का मान कितना है तीन, प्लस में यहाँ भी बारह हो जाएगा, माइनस का एक, डी का मान तीन, तो ये हो जाएगा कितना, काट देंगे तो हो जाएगा छः, ठीक है। और उसके बाद से दो तीन छः ये भी हो जाएगा, ये हो जाएगा ग्यारह तीन तैंतीस, तो ये हो जाएगा छः गुणे उनतालीस, छः नौ चौवन का चार, छः तिरी अठारह पाँच, ठीक है ना, छः नौ चौवन का ये चार, ठीक है, बचा है पाँच, हाँ ठीक है, अठारह पाँच आपका तेईस हो जाएगा ये, बस, ठीक। तो दो सौ चौंतीस पेड़ टोटल मिल करके सभी कक्षा मिल करके लगाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, इसमें कह रहा है कि केंद्रों से प्रारंभ करते हुए बारी बारी से केंद्रों ए और बी को लेते हुए त्रिज्याओं जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर, फिर डेढ़ सेंटीमीटर, फिर दो सेंटीमीटर वाले उत्तरोत्तर अर्धवृत्तों को खींचकर एक सर्पिल बनाया गया है, ठीक है, जैसा कि आकृति पाँच दशमलव चार में यही वाला है, ठीक है, आपके बुक में भी दिया हुआ है, दर्शाया गया है। तेरह क्रमागत अर्धवृत्तों से बने इस सर्पिल के कुल लंबाई क्या है, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि ये इस तरीके से जो राउंड किया गया है ना, ये वाला, ठीक है, ये टोटल तेरह राउंड किया गया है, ठीक है। अब प्रेजेंट टाइम में कितना राउंड है, एक दो तीन राउंड है, ठीक है, चार राउंड है, ठीक है, L one L two L three और एल फोर, ठीक है, चार राउंड है, ठीक है। तो इस तरीके से टोटल तेरह राउंड किया गया है, ठीक है। और पूछ रहा है कि इसका टोटल ये लंबाई कितना है, मतलब कि ये वाला कितना लंबा है, ये वाला, ये टोटल कितना लंबा है, ये चीज़ हमें बताना है, ठीक है। तो अगर हम इस पूरे को इस तरीके से मिला दें तो ये एक वृत्त बन जाएगा, ठीक है। और ये वृत्त का ये किनारा किनारा वाला इसको क्या बोलते हैं, इसको हम परिधि बोलते हैं, ये चीज़ तो बोलते हैं। अब देखिए वृत्त की अर्धवृत्त की परिधि का कितना होता है, ठीक है, फॉर्मूला होता है, यहाँ पर हल करते हैं, देखिए हल। तो परिधि, वृत्त की परिधि का, वृत्त की परिधि का फॉर्मूला कितना होता है, तो टू पाई आर होता है, ठीक है। वृत्त की परिधि होता है टू पाई आर, ठीक है। तो अर्धवृत्त का कितना हो जाएगा, तो अर्ध वृत्त की परिधि, तो इसमें दो से अगर आप भाग कर देंगे तो दो से दो कट जाएगा, पाई आर बचेगा ना, पाई आर, ये वाला काट देते हैं, ठीक है, समझाने के लिए।
अब देखिए यहाँ पर हमने
यहाँ पर हमने फॉर्मूला लिख दिया, ठीक है। तो ये फॉर्मूला क्या कहता है कि इसकी जो लंबाई है, ठीक है, ये वाला आपका पूरी लंबाई निकल जाएगा इस वाले फॉर्मूले से, ठीक है। तो इस पूरे को हमने क्या माना है, यहाँ पर नाम दे दिया है ना कि एल वन, ठीक है। तो अर्धवृत्त की परिधि या फिर इसी के जगह पे हम एल वन लिख देंगे, ठीक है। तो चलिए इसको हल करते हैं। तो एल वन, एल वन बराबर में पाई का मान इसमें दिया है बाईस बटा सात, तो ये हो जाएगा बाईस बटे में सात, उसके बाद से गुणे में आर, ठीक है, आर मतलब त्रिज्या, ठीक है, ये होता है त्रिज्या, ठीक है। जैसे साइकिल की तीली, तो साइकिल की सारी तीलियाँ क्या है, एक त्रिज्या है, तो उसी तरीके से ये भी त्रिज्या, ऐसा अगर खींच दीजिए ये भी त्रिज्या हो जाएगा, इधर भी त्रिज्या हो जाएगा, ठीक है, सभी सब त्रिज्या रहेगा, ठीक। तो अब इसी का त्रिज्या कितना दिया हुआ है, तो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है जीरो दशमलव में पाँच, तो यहाँ पर हम रख देंगे कि जीरो दशमलव में पाँच, ठीक। अब इसके बाद से बटे लगाएंगे, इस दशमलव को हटाएंगे, एक लगा देंगे, दशमलव के पीछे एक अंक है तो एक बार इस तरीके से जीरो बैठा देंगे, ठीक है। तो पाँच बार दस हो जाएगा, तो पाँच गन पाँच, पाँच दूना दस, अब दो से ये वाला आपका ग्यारह बार में कट जाएगा, तो आपका एल वन का जो मान निकलेगा वो ग्यारह बटे में सात निकल जाएगा, ठीक। अब इसी तरीके से एल टू निकाल लेते हैं, तो ये भी आपका एक अर्धवृत्त बन रहा है, ठीक है। इसका भी यहाँ से अगर देखा जाए कहीं ना कहीं इसका एक केंद्र मिलेगा, ठीक है, केंद्र से इसका त्रिज्या मिलेगा, तो त्रिज्या यहाँ पर दे दिया है कि इसका त्रिज्या एक सेंटीमीटर है, ठीक है। तो एक सेंटीमीटर का निकाल लेते हैं, तो यहाँ पर निकालते हैं, ठीक है।
तो एल टू बराबर में पाई आर, ठीक है, पाई का मान बाईस बटे में सात, आर का मान एक, तो ये हो जाएगा बाईस बटे में सात, खत्म कहानी। उसके बाद से आइए एल थ्री निकाल लेते हैं, तो ये भी हो जाएगा पाई आर, तो एल थ्री का मान कितना है, तो यहाँ पर देखिए डेढ़ है, ठीक है, एक दशमलव पाँच, तो ये हो जाएगा पाई, पाई का मान बाईस बटे सात रख देते हैं, तो ये हो जाएगा बाईस बटे में सात गुणे में इसका मान एक दशमलव में पाँच, ठीक है, बटे लगा लेंगे, इसको हटाएंगे, एक लिख लेंगे, इस दशमलव के पीछे एक अंक है तो ये एक यहाँ पर जीरो बैठ जाएगा, ठीक है। तो पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच दूना दस, ठीक है, फिर दो से ये वाला बाईस कट जाएगा ग्यारह बार में, ठीक है, अब ग्यारह तिहाई तैंतीस, तो ये हो जाएगा तैंतीस बटे में सात, ये इतना निकल गया, ठीक है, बस इतना निकल गया, बहुत है। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर हम ए पी बना लेंगे, ए पी, तो ए पी में एल वन आपका आ रहा ग्यारह बटे में सात निकला है, उसके बाद से एल टू हमारा बाईस बटे में सात निकला है, उसके बाद से एल थ्री हमारा ये तैंतीस बटे में सात निकला, ठीक है। अब इतना निकल गया, बहुत है, ठीक है। अब टोटल हम इसमें कितना कह रहा है, तो टोटल इसमें तेरह सर्पिल है, ठीक है, तेरह तरीके, तेरह बार इस तरीके से ये वाला घुमा है, ठीक है, तेरह बार। तो यहाँ पर हमने तीन बार तो निकाल लिया है, ठीक है। अब तेरह बार का हमें योग बताना है, तो देखिए कैसे, तो तेरह बार टोटल इसमें सर्पिलों की संख्या कितना है, तो तेरह है, तो एन बराबर में आपका तेरह है, ए बराबर में आपका पहला ग्यारह बटा सात, तो ग्यारह बटे में सात है, और इसको घटा देंगे तो डी बराबर में दूसरे में से पहले घटाया जाता है, ठीक है, तो दूसरा है आपका बाईस बटे में सात, पहला है आपका ग्यारह बटे में सात बराबर में ये आपको कितना हो जाएगा, घट जाएगा, तो ग्यारह बटे में सात, ये डी का मान निकल गया, ठीक है। अब हमें योग बताना है, ठीक है, इसकी टोटल दूरी तेरहों बार जब इसको इस तरीके से घुमा दिया जाए तो टोटल कितना दूरी होगा, यही चीज़ हमें बताना है, ठीक है, लंबाई कितना होगा, तो सिंपल है। तो इसका हम एस एन बराबर फॉर्मूला लगा देंगे, N by two, two A plus में एन माइनस का वन और डी, ठीक। तो एन का मान तेरह है, तो यहाँ पर हो जाएगा एस तेरह बराबर में एन के जगह पे भी तेरह बटे में दो और दो गुणे ए का मान ग्यारह बटे में सात प्लस में इसका तो तेरह माइनस का एक और गुणे में डी का मान ग्यारह बटे में सात।
ठीक। अब इसके बाद से देखिए ये हो जाएगा तेरह बट्टे में दो और इसको हम गुणा करा देते हैं तो ये हो जाएगा बाईस बट्टे में सात प्लस में ये हो जाएगा बारह, ठीक है, बारह गुणे ग्यारह, तो बारह गुणे में ग्यारह बटे में सात, ठीक, दिखाई दे रहा है। अब इसके बाद से देखिए इसमें क्या कर देंगे, गुणा करा देते हैं, ठीक है। तो तेरह बट्टे में दो और ये बाईस बट्टे में सातें रखते हैं प्लस में, तो ग्यारह दूना बाईस का दो, ग्यारह के हम ग्यारह और दो तेरह हो जाएगा बट्टे में सात। अब हर बराबर है तो जोड़ना होगा तो जोड़ लेंगे, घटाना होगा तो घटा लेंगे। तो तेरह बट्टे में हो जाएगा दो और इसको जोड़ देंगे तो दो दो चार, फिर दो तीन पाँच, फिर ये एक बट्टे में सात, ये हो जाएगा, ठीक है। अब दो से इसको हम काट सकते हैं तो ये हो जाएगा तेरह गुणे में, तो ये कितना हो जाएगा दो सत्ते चौदह, दो सत्ते चौदह बट्टे में सात, ठीक, सात से ये कट जाएगा ग्यारह बार में, ठीक है। अब ग्यारह गुणे तेरह कर देंगे तो एस तेरह बराबर में कितना आ जाएगा ग्यारह गुणे में तेरह, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा कितना, तेरह एक नम तेरह का तीन, तेरह का तेरह एक चौदह, एक सौ तिरालीस, यही आपका आंसर आ जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर है उन्नीस। इसमें कहता है कि 200 लट्ठों की ढेरी को इस प्रकार रखा जाता है कि सबसे निचले वाली पंक्ति में 220 लट्ठे हैं, ठीक है, उससे अगली वाली पंक्ति में उन्नीस लट्ठे हैं, उससे अगली वाली पंक्ति में अठारह लट्ठे हैं, ठीक है। इस तरीके से एक एक कम हुआ है, ठीक। तो कहता है कि ये दो सौ लट्ठे कितनी पंक्तियों में रखे गए हैं तथा सबसे ऊपरी पंक्ति में कितने लट्ठे हैं, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, ये भी आसानी है।
तो सिंपल आपको सबसे पहले तो लट्ठों की कुल संख्या कितना है तो दो सौ है, ठीक है। लट्ठों की कुल संख्या जो है वो आपका दो सौ है। और उसके बाद से सबसे पहले एपी बना लेते हैं। एपी आपका इस तरीके से बन जाएगा, पहले पंक्ति में बीस है, उसके बाद से उन्नीस है, उसके बाद से अट्ठारह है, इसी तरीके से ये कम होता गया है, ठीक है। और टोटल कितना है तो टोटल है दो सौ। तो टोटल मतलब कुल, तो कुल को हम एस एन से लिखते हैं, एस एन बराबर में दो सौ, ठीक है। टोटल जो लट्ठे हैं वो टोटल दस दो सौ हैं। और उसके बाद से पहला, पहले पंक्ति में कितने लट्ठे हैं तो बीस, ए बराबर में आपका हो जाएगा बीस। और उसके बाद से इसको हम घटा देंगे तो डी बराबर में दूसरा, तो उन्नीस में से बीस को घटा देंगे तो ये हो जाएगा माइनस का एक। और उसके बाद और कुछ है तो और कुछ नहीं है, ठीक है। तो चलिए इसको हल करते हैं हम। तो फॉर्मूला हमारा हो जाएगा एस एन बराबर में N by two, two A plus में एन माइनस का वन और डी,
ठीक, एस एन का मान दो सौ, दो सौ हो जाएगा, एन का मान हमें ज्ञात करना है, उसके बाद से दो गुणे ए का मान है बीस और एन का मान हमें ज्ञात करना है और डी का मान माइनस का एक। अब इसके बाद से इसको हम इधर भेज देते हैं, ठीक है, ताकि एन सिंगल हो जाए, तो ये हो जाएगा चार सौ, फिर एन हो जाएगा इधर, ये हो जाएगा कितना चालीस, और उसके बाद से इसका गुणा इसमें कर देंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस का एन और ये वाला हो जाएगा प्लस का एक, ये इस तरीके से, ठीक। उसके बाद से हो जाएगा कितना चार सौ बराबर में एन, और इसको हटा देते हैं, ठीक है, ये वाला ब्रैकेट पहले हटा देते हैं, तो ये हो जाएगा चालीस, फिर ये माइनस का एन और प्लस का एक, ठीक। अब इस एन को इसमें गुणा कर देते हैं, तो पहले लिख लेते हैं चार सौ बराबर में इसमें कर देंगे तो चालीस एन हो जाएगा, फिर इसका इसमें कर देंगे तो माइनस का एन स्क्वायर हो जाएगा, फिर इसमें कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका एन, ठीक है। अब इसके बाद से क्या कर देंगे, इसको और इसको ये जुड़ जाएगा ना, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं इसको हम इधर बुला लेते हैं ताकि ये माइनस में इधर आए तो प्लस में हो जाए, ठीक है। तो ये बराबर की इधर बुला लेंगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका एन स्क्वायर हो जाएगा, फिर इसको भी बराबर की इधर बुला लेते हैं, ठीक है, तो और ये और ये जुड़ जाएगा, ठीक है, तो हो जाएगा इकतालीस, ठीक। अब ये बराबर की इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा इकतालीस एन। अब इसको बराबर की इधर लेके आते हैं तो माइनस का हो जाएगा चार सौ, ठीक, और बराबर जीरो यहाँ। अब देखिए इसमें एक चीज़ है, ये वाला तो बराबर की इधर है और इन सभी को हमने बराबर की इस साइड में लाया है, तो ये प्लस में रहेगा ना, हम माइनस लिख रहे थे, चलिए सॉरी। अब चलिए चार सौ को तोड़ते हैं, तो सिंपल आपको इस तरीके से तोड़ना है, तो दो से अगर काटेंगे तो हो जाएगा दो सौ, फिर दो से काटेंगे तो हो जाएगा सौ, फिर दो से काटेंगे तो हो जाएगा पचास, और फिर दो से काटेंगे तो हो जाएगा पच्चीस, फिर पाँच से काटना पड़ेगा पाँच बार में, फिर पाँच से काटेंगे तो हो जाएगा एक, ठीक है। तो पाँच पचे तो पच्चीस हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, ऐसे हो जाएगा। देखिए पाँच पचे पच्चीस इसी तरीके से हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह गुणे में सोलह। अब इन दोनों का जब गुणा करेंगे तो चार सौ हो जाएगा और जोड़ेंगे तो इकतालीस हो जाएगा, सिंपल हो गया ये तो। तो इसको हम सबसे पहले गुणनखंड कर देते हैं, तो एन का स्क्वायर माइनस में बड़ा वाला तो पच्चीस एन और उसके बाद से प्लस में सोलह एन ब्रैकेट बंद और उसके बाद प्लस लगा के ये वाला चार सौ बराबर में जीरो, ठीक। अब यहाँ हो जाएगा एन स्क्वायर माइनस में ये हो जाएगा पच्चीस एन फिर माइनस में सोलह एन फिर प्लस में चार सौ बराबर में जीरो, ठीक। कॉमन लेने वाला तो ले लेंगे, तो यहाँ भी एन यहाँ भी एन, तो एन हो जाएगा कॉमन, तो दो बार एन तो एक बार हो जाएगा, ये हो जाएगा पच्चीस। फिर इसमें से अब कितना होगा, तो सोलह पूरा कॉमन ले लेते हैं, ठीक है, तो माइनस का सोलह कॉमन में आ जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा एन। अब यहाँ पर कितना बचेगा, तो सोलह से इसमें भाग करके देखिएगा आपको पच्चीस से आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब बीच में क्या रहेगा, तो ब्रैकेट से पहले यहाँ पर माइनस है तो ये वाला यहाँ पर आकर के प्लस है तो माइनस हो जाएगा, बराबर में जीरो, ठीक। अब ये और ये एक साथ ले लेते हैं तो एन माइनस का हो जाएगा सोलह, अब इन दोनों में से कोनो एक ले लेते हैं तो एन माइनस का हो जाएगा पच्चीस बराबर में जीरो। अब किसी एक को आप इसमें से ले लीजिए, ठीक है, तो आपका बुक में यही वाला दिया है, ठीक है। तो एन माइनस का सोलह बराबर में जीरो कर लेते हैं तो एन बराबर में आपका सोलह, तो ये आ गया। तो टोटल सोलह लाइन में, ठीक है, इसमें पूछ रहा था ना कि कि जो लट्ठे हैं सबसे निचले वाला पंक्ति में बीस है, उसके बाद से अठारह है, उन्नीस है, फिर अठारह है, फिर सत्रह है, इस तरीके से एक एक कम कर दिया गया है, ठीक है। तो टोटल कितने पंक्ति है, ठीक है, कितने लाइन में उसको मतलब सजाया गया है, ठीक है। तो टोटल सोलह लाइन है, ठीक है, एक के ऊपर एक सोलह लाइन है, उसी में ये वाला सजाया गया है, ठीक है। अब क्या कह रहा है इसमें लास्ट में कह रहा है कि सबसे ऊपरी पंक्ति में कितने लट्ठे हैं, ठीक है। अब सोलह लाइन है एक के ऊपर एक, तो सबसे ऊपर वाला में आपका कितना आएगा, अगर नीचे से आप गिनना शुरू करेंगे तो सबसे ऊपर सोलहवां नंबर आएगा, ठीक है। तो सोलहवां ज्ञात कर लेते हैं। तो अब आइए सोलहवां, तो ए सोलह, तो ए सोलह में कितना, इसका फॉर्मूला कितना हो जाएगा, तो ए प्लस में एक कम कर देंगे तो हो जाएगा पंद्रह और डी, ठीक। तो ए का मान है बीस यहाँ से, तो ये हो जाएगा बीस प्लस में ये पंद्रह गुणे और डी का मान माइनस का एक, माइनस का एक, तो ये कितना हो जाएगा बीस और ये माइनस का पंद्रह हो जाएगा। तो मतलब कि सबसे ऊपर वाला लाइन में पाँच लट्ठे हैं, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला अब देखिए पूरे आपका चैप्टर का ये वाला लास्ट प्रश्न है, ठीक है। इसमें कहता है कि एक आलू दौड़ में प्रारंभिक स्थान पर एक बाल्टी रखी हुई है, ठीक है, जो पहले आलू से पाँच मीटर की दूरी पर है, ठीक है, तथा अन्य आलूओं को सीधी रेखा में परस्पर तीन मीटर की दूरी पर रखा गया है। इस रेखा पर दस आलू रखे गए हैं, ठीक है। प्रत्येक प्रतियोगी बाल्टी से चलना प्रारंभ करती है, निकटतम आलू को उठाती है और उसे लेकर वापस आकर बाल्टी में डालती है, ठीक है, और वह ऐसा तब तक करती है जब तक कि सभी आलू बाल्टी में ना आ जाए, ठीक है। इसमें प्रतियोगी को कुल कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी, ठीक है। देखिए बहुत आसान है, सबसे पहले मैं आपको इस प्रश्न को समझा देता हूँ कि ये क्या कहता है। देखिए सिंपल कहता है कि यहाँ पर मान लेते हैं एक बाल्टी है, ठीक है, एक बाल्टी रखा हुआ है और बाल्टी से ठीक पाँच मीटर की दूरी पर एक आलू रख दिया गया है यहाँ पर, ठीक है, बाल्टी से पाँच मीटर की दूरी पर एक आलू रख दिया है, ठीक है। अब इसके बाद से इस आलू से ये वाला तीन मीटर की दूरी पर दूसरा आलू रख दिया गया है, ठीक है, ये तीन मीटर है। और फिर इसके बाद से फिर तीन मीटर की दूरी पर एक और आलू रख दिया गया है, उसके बाद से फिर तीन मीटर की दूरी पर एक और आलू रख दिया गया है, ठीक है। तो इसमें कहता है कि यहाँ पर जैसे कोई बच्चे हैं, ठीक है, बच्चों को क्या किया जाता है कि यहाँ से कहा जाता है कि यहाँ पर बाल्टी के पास खड़ा कर दिया जाता है, ठीक है, बच्चे को बाल्टी के पास खड़ा कर दिया जाता है, कहा जाता है कि इस यहाँ बाल्टी से आपको चलना है और आलू को उठाना है, फिर बाल्टी में ला के डालना है, ठीक है। इसी तरीके से फिर चलना है और इसके पास इस आलू को उठाना है और फिर ला के बाल्टी में डालना है, ठीक है। तो वही हमें बताना है कि बच्चों को टोटल कितना दूरी तय करना पड़ेगा, टोटल दस आलू इस बाल्टी में डालने के लिए, ठीक है, ठीक है, टोटल दस आलू है। अब देखिए इसको कैसे करेंगे, सिंपल सबसे पहले ए पी बनाते हैं। ए पी, ए पी कैसे बनेगा, तो सबसे पहले अगर कोई भी है, ठीक है, यहाँ बाल्टी से अगर चलना शुरू करेगा, आलू के पास जब आएगा तो वो कितना चल दिया, पाँच मीटर दूरी तय कर दिया। उसके बाद से फिर जब वापस जाएगा तो पाँच मीटर, मतलब कि आने जाने में टोटल दस मीटर उसको चलना पड़ेगा। तो दस हमने यहाँ पर लिख लिया, ठीक है। तो पहला आलू के लिए दस मीटर चलना पड़ेगा। अब दूसरा आलू के लिए, तो दूसरा आलू के लिए पाँच मीटर तक जाएगा, फिर तीन मीटर और आगे बढ़ेगा तो आठ मीटर चल जाएगा, ठीक है। आठ मीटर जाने में, फिर आठ मीटर आने में सोलह, तो सोलह मीटर चलेगा, ठीक है। अब इसी तरीके से जब तीसरा के पास चलेगा तो, तो पाँच मीटर यहाँ पर, ठीक है, पाँच तीन आठ मीटर, फिर आठ तीन ग्यारह मीटर, ठीक है। तो ग्यारह दूना बाईस, ये हो जाएगा बाईस। इसी तरीके से दस बार ये आना जाना करेगा, ठीक है। यहीं से बना लेते हैं। तो ए बराबर में आपको हो जाएगा दस और डी बराबर में कितना हो जाएगा, तो सोलह में से दस को घटा देंगे, मतलब कि छः हो जाएगा। और टोटल आलू कितने हैं, तो दस आलू हैं, ठीक है। तो एन बराबर में आपको हो जाएगा दस। अब हमें क्या करना है, हमें योग बताना है, ठीक है। तो देखिए एस एन बराबर में N by two, two A plus में एन माइनस का वन और डी, ये होता है फॉर्मूला, ठीक है। एन का मान दस है तो यहाँ हो जाएगा एस दस बराबर में दस बट्टे में दो और दो गुणे ए का मान हो जाएगा दस प्लस में यहाँ भी आपका हो जाएगा दस माइनस का एक और डी का मान हो जाएगा छः, ठीक है। अब इसको काट देंगे तो हो जाएगा पाँच, फिर ये दस दूना बीस, फिर ये हो जाएगा नौ छः चौवन, और ये कितना हो जाएगा पाँच गुणे ये हो जाएगा चौहत्तर, पाँच चौका बीस, ठीक है, बीस का जीरो, पाँच सत्तर पैंतीस, दो सैंतीस। टोटल उनको तीन सौ तीन सौ सत्तर मीटर उनको चलना पड़ेगा दस आलू इस बाल्टी में डालने के लिए। बस यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों कि सारा चीज़ आपको इजीली समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग अगला चैप्टर हल करने वाले, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।